हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग जनरल साइंस का एक टॉपिक कवर करेंगे जो है विटामिन। प्यारे बच्चों, एग्जाम में जो जनरली क्वेश्चन बनते हैं विटामिन से वो क्या हैं? वो हैं विटामिन्स की खोज किसने की, विटामिन्स की कमी से कौन से रोग होते हैं और उनके सोर्स क्या हैं, यानी उनके स्रोत क्या हैं। तो प्यारे बच्चों, ये सारे क्वेश्चंस जो एग्जाम में बनते हैं उनको हम इसी वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है वो है विटामिन की खोज किसने की। तो प्यारे बच्चों, विटामिन की जो सर्वप्रथम खोज की थी वो की थी 1881 में लूनिन ने। लेकिन लूनिन ने सिर्फ इतना बताया था कि हमारे शरीर में कुछ ऐसे सब्सटेंस, कुछ ऐसे पदार्थ हैं जो हमें रोगों से बचाते हैं, हमारी रक्षा करते हैं, ठीक है, सिर्फ इतना बताया था। तो प्यारे बच्चों, विटामिन नाम किसने दिया? तो 1911 में कैंजीमर फंक ने विटामिन नाम दिया और विटामिन की थ्योरी भी दी। तो जो विटामिन की वास्तविक खोज का श्रेय है वो किसको जाता है? वो कैंजीमर फंक को जाता है। तो आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन बनता है विटामिन की खोज किसने की, तो आप क्या आंसर लगाते हो? आप लगाते हो कैंजीमर फंक। आगे, विटामिन क्या है? रक्षात्मक खाद्य पदार्थ हैं, रोगों से हमें बचाते हैं। क्या हमें इनसे ऊर्जा मिलती है? बिल्कुल भी नहीं, हमें ऊर्जा नहीं मिलती है। बात करें कार्य की, तो कार्य क्या हो जाएगा? रोगों से रक्षा करना और शरीर में नियंत्रक के रूप में कार्य करना, यानी शरीर के कुछ चीज़ों को ये क्या करते हैं? कंट्रोल करते हैं, ठीक है, नियंत्रक करते हैं। बात करते हैं टोटल संख्या कितनी है, तो प्यारे बच्चों 20 है, जिसमें से 7 हैं अनुपयोगी हमारे शरीर के लिए और 13 हैं उपयोगी हमारे शरीर के लिए। आगे है Types Of Vitamin. Vitamin कितने प्रकार के होते हैं प्यारे बच्चों? दो प्रकार के विटामिन होते हैं, एक जो वसा में घुल जाते हैं और दूसरे जो जल में घुल जाते हैं। तो वसा में घुलने वाले चार हैं ए डी ई के। तो प्यारे बच्चों आप इसको उल्टा पढ़िए, के ई डी ए, तो इस तरह से आप इनको याद कर सकते हैं। यानी जो वसा में घुलते हैं वो क्या है? के E D A. के ई डी ए यानी कीड़ा, ऐसी आपको फीलिंग आ रही होगी, तो ऐसे आप याद कीजिएगा। बात करते हैं जल में घुलनशील, तो जल में घुलनशील है आपके बी और सी। यहाँ पर जो विटामिन बी है वो अकेला नहीं है, विटामिन बी के बहुत सारे टाइप्स हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं एक नया विटामिन खोजा गया है प्यारे बच्चों, जिसको नाम दिया गया है विटामिन पी। तो विटामिन पी के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता है, तो विटामिन पी के बारे में हम शॉर्टली वीडियो के लास्ट में समझ लेंगे। अब मैंने पीछे आपको बताया कि हमारे शरीर के लिए जो उपयोगी हैं वो तेरह विटामिन है, तो उसमें पी को नहीं जोड़ा गया है, ठीक है। चलिए चलिए प्यारे बच्चों, बारी बारी से सभी विटामिन्स को समझते हैं। तो सबसे पहले विटामिन ए की खोज किसने की? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैकुलन ने की थी। विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो रेटिनॉल है। इसकी कमी से रोग कौन सा होता है? तो रतौंधी, यानी आपको रात में दिखाई देना बंद हो जाएगा, जिसको हम नाइट ब्लाइंडनेस भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है? ये एक संक्रमण रोधी विटामिन है, यानी ऐसे रोग जो संक्रमण से फैलते हैं, संक्रामक रोग हैं, उनसे हमें ये बचा लेता है। अगर हम इसके सोर्स की बात करें तो प्यारे बच्चों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका जो सबसे अच्छा स्रोत है वो गाजर है, और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। कुछ अन्य सोर्स भी मैंने लिख दिए हैं, तो इनको भी आप प्यारे बच्चों नोट कर लेना।
अब आ जाइए विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो ये विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है, बहुत सारे विटामिन बी के अंदर आते हैं, ठीक है, जैसे बी वन बी टू, इन पे हम आगे बात करने वाले हैं। तो प्यारे बच्चों विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, इनकी जो खोज की थी किसने की थी भाई? मैकुलन ने की थी। और इनके अंदर क्या होता है? नाइट्रोजन होता है। तो ये नाइट्रोजन युक्त विटामिन के नाम से फेमस है। अब हम बात करते हैं इनका कार्य, तो इनका कार्य होता है कोएंजाइम का निर्माण करना। ये कोएंजाइम एंजाइम की मदद करते हैं हमारे शरीर में भोजन पचाने के लिए। आपने देखा होगा हमारे शरीर में जब भोजन जाता है तो उसको कौन पचाता है? एंजाइम्स पचाते हैं, ठीक है। चलिए, तो कोएंजाइम का कार्य होता है भोजन पचाने में मदद। तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की अगर आपके शरीर में कमी होगी तो आप भोजन को सही से नहीं पचा पाओगे। तो बारी बारी से हम सारे विटामिन जो बी के टाइप्स हैं उनको हम समझते हैं। सबसे पहले विटामिन बी वन, तो विटामिन बी वन का जो रासायनिक नाम है, केमिकल नाम है, वो क्या है? थायमीन, ठीक है। अगर हम इसके स्रोत की बात करें तो प्यारे बच्चों इसका स्रोत है चावल की छीलन, या फिर मोस्टली जितने भी अनाज हैं सबकी छीलन में ये पाया जाता है। जैसे आपका गेहूं हुआ, चावल हुआ, बाजरा हुआ, ज्वार हुआ, ठीक है। अब इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? इसकी कमी से होता है बेरी बेरी रोग, ठीक है। तो प्यारे बच्चों ये है क्या बेरी बेरी? इसको हम अपच या कब्ज भी बोल सकते हैं, हमारे भोजन का सही रूप से नहीं पचना, ठीक है। ध्यान से समझो, हम मार्केट से क्या लेके आते हैं? गेहूं का आटा लाते हैं, और आप जानते हैं जो गेहूं का आटा मार्केट में पिसा हुआ मिलता है उस पे से पहले वो गेहूं की छीलन उतार लेते हैं, तो विटामिन बी वन आपका पहले ही उन्होंने ले लिया, बाकी बचा हुआ आटा आपको दे दिया, ठीक है। आगे बात समझ में? चलिए, ये अगला है भाई विटामिन बी टू। तो इसका केमिकल नाम क्या है? इसका केमिकल नाम है प्यारे बच्चों राइबोफ्लेविन, ठीक है। चलो, या फिर इसको हम विटामिन जी भी बोलते हैं। अब इसकी कमी से पहले रोग की हम बात कर लेते हैं। तो इसकी कमी से जो रोग होता है उसको हम किलोसिस बोलते हैं साइंस की भाषा में। अगर हम देसी भाषा में बात करें तो मुंह के जो कोण होते हैं वो फल आते हैं, आपके जो होठ हैं उसकी जो साइडें हैं दोनों वो फल आती हैं, ठीक है, वहाँ पर छाले हल्के हल्के से निकल आते हैं। या फिर देसी भाषा में हम बोल देते हैं जूठ का फल आना, यानी ऐसा बोलते हैं कि भाई तूने किसी का जूठा खा लिया तो तेरी झूठ जो है ये फल आई है। चलो ठीक है, हमारे यहाँ बोलते हैं, आपके यहाँ तो पता नहीं क्या बोलते होंगे। अगर इसके हम सोर्स की बात करें तो पनीर, दूध, अंडा, मांस, ये सब इसके सोर्स हैं, ठीक है। यहाँ से सोर्स से क्वेश्चन नहीं बनता। आगे हम बात करते हैं विटामिन बी थ्री और विटामिन बी फाइव की। तो प्यारे बच्चों विटामिन बी थ्री और विटामिन बी फाइव के जो केमिकल नेम है इसमें कंफ्यूजन रहती है काफ़ी सारी बुक्स में, ठीक है, उल्टे लिखे हुए होते हैं ये दोनों आपस में। तो यहाँ पर मैंने सही लिखे हैं ये। विटामिन बी थ्री का जो रासायनिक नाम है वो है नियासिन, और विटामिन बी फाइव का जो रासायनिक नाम है वो है पेंटाथेनिक। याद कैसे करोगे, कंफ्यूजन ना हो इसलिए बता देता हूँ भाई। जब केमिस्ट्री में हम जैसे केमिकल नेम की बात करते हैं, जब कार्बन के पाँच अणु आते हैं तो प्यारे बच्चों जैसे सी फाइव आया तो उसको आप पेंट बोलते हो, पेंट, ठीक है। तो यहाँ पर आप बी फाइव से याद कर लेना, यहाँ पर पेंटाथनिक है, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं बी थ्री से कमी, बी थ्री की कमी से रोग कौन सा होता है। तो बी थ्री की कमी से रोग होता है सबसे पहले पेलाग्रा। पेलाग्रा का मतलब यह है कि आपकी त्वचा पर छोटे छोटे दाने निकल आएंगे। और दूसरा जो कमी से रोग होता है वो है कम उम्र में बालों का सफेद हो जाना, ठीक है, बी थ्री की कमी से। बात करते हैं बी फाइव की कमी से, तो इससे जो रोग होता है वो है बदहजमी, यानी ये सारे रोग क्या हैं प्यारे बच्चों, आपके पेट से रिलेटेड है, बदहजमी भी और अतिसार। अतिसार का मतलब आप जानते होंगे, एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, इसको हम डायरिया भी बोलते हैं या फिर हैजा भी बोलते हैं, ठीक है। चलो स्रोत की बात करते हैं तो दूध, अंडा, मांस, यही सब इनके स्रोत हैं, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनेगा। अब प्यारे बच्चों यहाँ पर तीन विटामिन मैंने लिखे हैं, ठीक है, vitamin B six, vitamin B seven, vitamin B nine, ठीक है। तीनों को बारी बारी से समझते हैं। विटामिन बी सिक्स का जो केमिकल नेम है वो है पायरिडोक्सिन, ये सब रट के जाना बिल्कुल, पायरिडोक्सिन। अगर हम इसकी कमी से रोग बात, कमी की बात करते हैं तो इसकी कमी से जो रोग होता है वो है एनीमिया। और एनीमिया बताने की जरूरत नहीं है, आप जानते होंगे एनीमिया का मतलब क्या है, खून वून की कमी हो जाती है, आपका शरीर बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है, ठीक है। घर वाले चिंता करते हैं कैसे कि भाई कहीं तूफान आए आप उड़ के ना निकल जाओ, ठीक है, तूफान आपको उड़ा के ना ले जाए, इतने कमज़ोर हो जाते हो, ठीक है। चलो तो और कौन सा रोग होता है, मानसिक व्याधि, यानी मंदबुद्धि हो जाना, ठीक है, दिमाग का काम ना करना आपका। चलो भाई विटामिन बी सेवन की बात करते हैं तो विटामिन बी सेवन को हम बायोटीन बोलते हैं, इसका जो रासायनिक नाम है वो है बायोटीन, या फिर इसको विटामिन एच भी बोला जाता है, ठीक है। अगर हम रोग की बात करते हैं तो कम उम्र में बालों का गिरना, कम उम्र, कम उम्र की नहीं, बालों का गिरना केवल, ठीक है, और त्वचा रोग। अब हम बात करते हैं विटामिन बी नाइन की, तो प्यारे बच्चों विटामिन जो बी नाइन है उसको हम बोलते हैं फोलिक एसिड, ठीक है, यानी फोलिक अम्ल। चलिए रोग कौन सा होता है, तो इससे भी एनीमिया ही रोग होता है, लेकिन ये दूसरी प्रकार का एनीमिया है जिसमें क्या होता है, हमारे शरीर की जो वृद्धि है वो रुक जाती है, कम होती है, ठीक है। चलो सही से डेवलप नहीं हो पाता हमारा शरीर, पिचके हुए रह जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व, चलिए भाई इसका जो रासायनिक नाम है वो है कोबालामाइन, ठीक है। कई सारी बुक्स में आपको कोबालामाइन की जगह साइनो कोबालामाइन लिखा हुआ मिलेगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, कोबालामाइन याद कर लो, साइनो साइनो कोबालामाइन ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। रोग की बात करते हैं तो इसकी कमी से भी एनीमिया रोग होता है, ठीक है। अगर हम स्रोत की बात करते हैं तो इसमें वर्ड आ रहा है कोबाला। कोबाला क्यों वर्ड आ रहा है, क्योंकि इसके अंदर कोबाल्ट पाया जाता है इस विटामिन में, तो कोबाल्ट से जुड़े हुए जितने भी पदार्थ हैं उसमें विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाएगा। तो कोबाल्ट से जुड़ा हुआ एक आप लिख लो, जैसे आपकी चॉकलेट होती है प्यारे बच्चों, तो उस चॉकलेट में बहुत ज़्यादा कोबाल्ट पाया जाता है, तो चॉकलेट सबसे अच्छा स्रोत है विटामिन बी ट्वेल्व का।
विटामिन सी की बात करते हैं तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक अम्ल। और ये जो विटामिन है ये सबसे पहले खोजा गया था, ध्यान से सुन लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबसे पहले ये खोजा गया था सारे विटामिनों में, ठीक है। उसके बाद इसकी कमी से जो रोग होता है वो है स्कर्वी रोग। स्कर्वी रोग क्या होता है, हमारे जो मसूड़े होते हैं वो सूज आते हैं, उस पर सूजन आ जाती है। और एक प्यारे बच्चों कंफ्यूज नहीं होना, एक रोग है पायरिया। पायरिया रोग मसूड़ों में सूजन का नहीं है, उसमें क्या होता है मसूड़ों से खून आना स्टार्ट हो जाता है पायरिया में, और यहाँ पे मसूड़ों में सूजन आ रही है। अगर हम इसके सोर्स की बात करते हैं, स्रोत की बात करते हैं, तो खट्टे पदार्थों में यह पाया जाता है। सबसे ज़्यादा जो पाया जाता है आंवला में, और एग्जाम्पल आप नींबू भी लिख सकते हो, ठीक है, लेकिन आंवला एग्जाम में पूछा जाता है। विटामिन डी पे आ जाओ भाई, विटामिन डी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका जो रासायनिक नाम है वो है कैल्सीफेरोल, ठीक है, कैल्सीफेरोल। तो कैल्सीफेरोल फेरोल में ध्यान से देखो कैल्शियम वाली फीलिंग आ रही होगी। तो प्यारे बच्चों इसमें जो तत्व है वो कौन सा है, कैल्शियम है, ठीक है। आ, चलो इसको हम धूप का विटामिन भी कह के पुकारते हैं। क्यों पुकारते हैं? क्योंकि सूर्य की किरणों से हमें ये मिल जाती है। तो एग्जाम में क्वेश्चन ये बनता है कि कौन सा विटामिन है जो सूर्य की किरणों से प्राप्त किया जाता है, विटामिन डी। या फिर क्वेश्चन ये बनता है कि विटामिन डी का सबसे अच्छा स्रोत क्या है, तो सूर्य की किरणें, ठीक है। रोग कौन सा होता है इसकी कमी से, तो रिकेटस रोग होता है, और रिकेटस को हम सूखा रोग भी बोलते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों ये जनरली बच्चों में होता है। अगर हम बड़े यानी अधिक उम्र में बात करें तो ओस्टियोमेरिसिलिया, ठीक है, मेरिसिया। तो प्यारे बच्चों इसका मतलब होता है कि आपकी जो अस्थियां हैं वो कमजोर हो जाती हैं, ठीक है। चलो अगर इसकी हम खोज की बात करें तो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन लिख लेना, होफकिंस ने इसकी खोज की थी, और इसका जो स्रोत है वो वसायुक्त पदार्थ है। वैसे तो सूर्य की किरणें हैं, लेकिन फिर भी आप लिख सकते हो कि वसायुक्त पदार्थों में ये पाया जाता है। चलिए प्यारे बच्चों अब हम बात करते हैं विटामिन ई की। तो विटामिन ई का जो केमिकल नेम है वो क्या है, टोकोफेरोल, ठीक है। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, विटामिन ई से क्वेश्चन नहीं बनता है। इसको हम दो नाम और देते हैं, इसको हम ब्यूटी विटामिन या फिर प्रजनन विटामिन भी कहते हैं। भाई ब्यूटी विटामिन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी कमी से आपका जो चेहरा है वो थोड़ा मुरझाया हुआ टाइप का लगने लगता है, ठीक है। रोग की बात करते हैं तो पुरुषों में जो रोग होता है वो है नपुंसकता, और महिलाओं में जो रोग होता है वो क्या है, बांझपन, यानी माँ नहीं बन पाना, ठीक है। और नपुंसकता आपको पता है पिता नहीं बन पाना। स्रोत, सोर्स की बात करते हैं तो जो मीठे रसीले फल होते हैं वो सारे सोर्स हैं विटामिन ई के। और अगर हम इसका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट सोर्स है उसकी बात करें तो वो प्यारे बच्चों पपीता है, ठीक है। विटामिन ई से वैसे क्वेश्चन बनता नहीं है।
विटामिन के की बात कर लेते हैं तो विटामिन के का जो रासायनिक नाम है वो है नेफ्थोक्विनोन, ठीक है, क्विनोन या फिर फिलोक्विनोन, ठीक है। ये एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता, एग्जाम में जो क्वेश्चन बनता है वो होता है कमी से रोग। तो विटामिन के की कमी से जो रोग होता है वो है हीमोफीलिया। इसका मतलब होता है रक्त का थक्का नहीं जमना। जैसे आपको चोट लग जाती है, खून बहता है, लेकिन कुछ देर बाद आप देखते हैं कि खून रुक जाता है। क्यों? क्योंकि उस पर एक परत जम जाती है जिसको हम थक्का बोलते हैं। तो खून का थक्का नहीं जमेगा अगर आपके अंदर विटामिन के की कमी है तो। जनरली क्या होता है, जब शुगर का कोई मरीज होता है, शुगर यानी डायबिटीज़ का, तो उसके अंदर विटामिन के की कमी हो जाती है और अगर वो ऑपरेशन करवाने जाए या कहीं पर चोट लग जाए तो वो जो घाव हैं वो बहुत धीरे धीरे भरते हैं, ठीक है। चलो इसके सोर्स की हम बात करें तो सब्जियां, टमाटर, पनीर, ठीक है, इस तरह से इसके कुछ सोर्स हैं। अब जैसा कि मैंने कहा कि नया विटामिन खोजा गया है, विटामिन पी। एग्जाम में क्वेश्चन नहीं बनता लेकिन फिर भी थोड़ा सा जान लेते हैं। इसका जो रासायनिक नाम है वो है निकोटिनामाइड, ठीक है। निकोटीन से फीलिंग आ रही होगी आपको, आ, क्या कहते हैं, जो तम्बाकू टाइप की फीलिंग आती है ना, निकोटीन, चलिए जो मादक पदार्थ होते हैं उनकी फीलिंग आ रही होगी। तो इसका जो काम है वो होता है शरीर को विषैले पदार्थों से बचाना, ठीक है, ये इसका काम है। अब इसकी कमी से रोग कौन सा हो जाएगा? इसकी कमी से जो रोग होगा उसमें हमारी जो सेल हैं, हमारी जो कोशिकाएं हैं वो कमज़ोर पड़ जाएंगी और हमारी जो प्रतिरोधक क्षमता है वो घट जाएगी, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर सारे जो विटामिन्स थे वो कंप्लीट हो गए और मैंने आपको बता भी दिया कि किस किस तरह के क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं, ठीक है। तो और अगर आपका कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो तो बिल्कुल आप पूछ लेना। तो इस वीडियो में इतना ही, चलिए रखते हैं, जय हिंद।